फिल्मों में काम देने के नाम पर अभिनेत्री से आउडिशन के नाम पर अर्धनाग्ण मुंबई की मलाद साइबर पुलिस ने एक ऐसे फरजी कास्टिंग डायरेक्टर को गिरफतार किया है जो फेस्बुक प्रोफाइल में खुद को फिल्म इंडस्ट्री के बड़े ब्याना का कास्टिंग डायरेक्टर लिखकर नई फिल्म अभिनित्रियों को मुंबई बनने व आरोपी का नाम ओम प्रकाश्तिवारी है जिसकी उम्र 24 वर्ष है जो हाउस कीपिंग का काम करता है लेकिन फेस्बुक पर खुद को नेट्फलिक्स प्रोडक्शन हाउस का कास्टिंग डायरेक्टर बताता है आरोपी पहले फिल्म लाइन में भी कम कर चुका है पुलिस ने बताया कि एक बंगाली अभिनेत्री आरोपी से दिसंबर 2021 में ओनलाइन संपर्क के जरिये आई थी जिसके बाद आरोपी ने अभिनेत्री को मुंबई में मिलने के लिए बुलाया और वेब सीरीज वर फिल्मों में काम देने के नाम पर अभिनेत्री से ओडिश पुलिस ने बताया कि पीरित लड़की कोलकाता की रहने वाली है और वहां की बंगाली फिल्मों में काम कर चुकी है, कोरोना काल में काम नहीं मिल रहा था, इसलिए हिंदी फिल्मों काम करने के लिए ओनलाइन आरोपी के संपर्क में आ गई थी पुलिस अब इस बात की जांच कर रही है कि इस आरोपी ने और कितनी लड़कियों को फिल्मों में काम देने के नाम पर ब्लेकमेल किया है धनन्जे लिगाडे गवरिष्ट पुलिस निरीक्षक मलाड, मुंबई से हमारे समबाद दाता इंद्रदेव पांडे की यह रिपोर्ट मलाड पुलिस ने एक कास्टिंग डायेक्टर के नाम पर लड़कियों को ब्लेकमेल करने वाले आगवरिष्ट पुलिस निरीक्षक मलाड पुलिस टेशन में छे जनौरी को एक बंगल की पोस्चिम बंगल की एक लड़की है उसने आके कंप्लेंट किया कि वो यहां काम डूने गए महिने से यहां है तो उसके दोरान उसका एक मुलाकत एक आदमी से हुई और उसने बोला कि उसको एक अच्छे जगह पे सीरियल में या नेट्फलिक्स पे काम दिला दूंगा यह काम दिलाने के लिए उसके साथ में एक एगरेमेंट किया उसके लिए कुछ पैसे भी ले लिया और उसके बाद में कुछ दिनों के बाद उसने बोला कि अगर आपके अच्छे फोटो है हाफ नेकड फोटो है तो आप भो बेजना पड़ेगा जिसके पास आपको काम करन उनको दिखाने के लिए, तो उसने उसके लिए नकार दिया, लेकिन उसके बाद में उसने एक fake account लड़की के नाम से अपना create किया है, और लड़की के दोारा इसके साथ chatting की, उस लड़कां कंप्लिमंट के साथ में, और उसको convince किया है कि फोटो देना जरूरी है, तो उसके बा देने के बाद में उसके साथ ब्लाक मेल शुरू कर दिया कि अगर तुनको काम चाहिए तो कंप्रमाइस करना पड़ेगा अगर नहीं किया तो मैं ये फोटो वायरल कर दूंगा तो फिर भी लड़की मानी नहीं और लड़की ने वोला कि मुझे ये नहीं चाहिए तो उसने त कंप्लेट दफात दारा तीन सो चोपन ये चोबन ये और डी के तहट और आइट एट के तहट रजिस्टर किया रजिस्टर करने के बाद कुछ टेक्निकल इंटेलिजेंस को वर्काउट करने के बाद में इस आरोपी को हमने 48 आवर्स में कल्लान पिटवारा से गिरफतार कि अभी ये जो आरोपी है वो हमारे कस्टडी में है बारा तारिक तक बारा जनूरी तक इसके तफ्तिश के दावरान उसने कुछ खास उसका कास्टिंग से कुछ परिचे तो है नहीं है लेकिन फिर भी लड़के ने और किसी लड़की को हो सकता है गुमरा किया हो तो हम लग दो किरे तफ तिश करे